बिस्मिल्लाही रह्मान रहीम असलावलिकुम फ्रेंज कैसे हैं आप सब लोग इंशालाब सब क्यारिये से होंगे Hello friends, मेरा नाम है हीना और आप लोगों का welcome है मेरे YouTube channel हीना health में मेरे channel पे आपको daily pregnancy related guidance, pregnancy tips, success stories and women health related videos मिलते हैं जिसका इस्तमाल करके अब तक बहुत सारी महिलाओं ने गर्बधारन किया है worst से worst condition में तो friends, अगर आप लोग भी pregnancy plan करें, conceive करना चाते हैं तो ये वीडियो पूरा end तक देखना क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों कुछ ऐसे important tips देने वाली हूँ जो आपकी प्रजिनन श्रब्धा को भी बनाएंगे और conceive करने में help करेंगे friends, मैंने देखा है, बहुत सारे लोग comment box में पूछते हैं कि madam, हम बहुत साल से try करें, conceive करने के लिए treatment भी बहुत लिए, medicines भी बहुत खाए बहुत सारे टेस्ट करवाए, लेकिन कहीं से भी कोई फाइदा नहीं हुआ बहुत सारे लोग ऐसा भी बोलते कि madam, हमारे सारी रिपोस टॉर्मल है, husband और wife की फिर भी हमें conceive नहीं हो रहा, तो हम में क्या कमी है, किस वज़े से conceive नहीं हो रहा है और क्या ऐसी हम चीज़ करें, जिससे हमें conceive हो जाए तो friends, आज के इस वीडियो में हम इसी topic के उपर detail में बात करने वाले हैं तो जिन भी महिलाओं को गर्बधारन नहीं हो रहा है, वो इस वीडियो को specially जरूर देखे ताकि आप लोग भी अपनी pregnancy plan अगर कर रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी pregnant हो जाए तो चलिए friends, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगी ये वीडियो मैंने बहुत ही महनत से बनाया है, तो इस वीडियो को like करना बिल्कुल भी ना भूले, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो तो अपने प्यार जरूर दिखाए, वीडियो को जरूर लाइक करें, जाद से जाद से शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोडिफिकेशन भी आन कर ले फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम विटामीन डी के बारे में बात करने वाले हैं, जो भी महिलाएं कंसीव करना चाती है तो मैंने बहुत सारी महिलाओं के अंदर ऐसा देखा है वितामीन D की कमी की कारण भी जो है कन्सीव नहीं होता है Friend ये बहुती main और important part है इसको जो है ignore बिल्कुल भी नहीं करना है मैंने देखा है बहुत सारी महिलाओं जो है वो अपने कुछ blood test करवाती हैं में आता है AMH, prolactin, thyroid, FSH, LH, tubes का टेस्ट करवाती है, अंडे की जाँच करवाती है, लेकिन कोई भी अपने vitamins का टेस्ट नहीं करवाते हैं, कि हमारे अंदर vitamin D की कमी है, vitamin B12 की कमी है, किस चीज की कमी है, जिसको हमें पूरा करना है, क्योंकि ये भी पार्ट बहुत जादा important है, मैंने बहुत सारे clinics में देखा है, कि इसका भी टेस्ट करवाते हैं, लेकिन जादा तर मैंने देखा है, आज कल के infertility treatments में, डॉक्टर सिफ इन ही चीजों के पर focus करते हैं, कि AMH का टेस्ट कर लो, prolactin, FSH, LH, thyroid और अंडे की जाँच करवा, follicle scan के तुरू, और tubes का check करते हैं, husband के test करते हैं, तो friends, जो infertility treatments होते हैं, basically वो इसी चीज के उपर जादा focus करते हैं, लेकिन friends, जो हमारी body के अंदर vitamins की जरूरत होती है, अगर हमारी body के अंदर कोई भी एक vitamin की कमी होगी, especially vitamin D की, तो भी आपको conceive करने में problems आ सकती हैं, भले ही आपकी सारी reports normal हो, सब कुछ आपके अंदर proper हो, तो friends, जो भी लोग conceive करने के लिए try कर रहे हैं, बहुत साल से वो conceive नहीं कर पा रहे हैं, तो सबसे पहले vitamin D की कमी आपको है, क्या इसको देखिए, आप जो है इसको देखने के लिए कुछ लक्षनों के द्वारा भी देख सकते हैं, या फिर doctor के पास जाके, इसका test भी अपना कर सकते हैं, blood test के तुरू आपको ये पता शल जाएगा, कि आपकी body के अंदर vitamin D की कमी है, क्या नहीं, क्योंकि friend, ये जो part है, इसको ignore करने वाला बिल्कुल भी part नहीं है, जिन भी महिलाव को conceive नहीं हो रहा है, उनको vitamin D की जरूर ही अपनी जांच करवाना चाहिए, मैं यहां पर आप लोगों को example देना चाहती हूँ friend, मेरी एक friend है, जो 5 सार से try कर रही थी, conceive करने के, उनकी सारी रिपोस्ट normal थी, फिर उन्हों ने जो है, मुझे बताया कि मुझे ऐसे सी problem है, मुझे conceive नहीं हो रहा है, तो मैंने उनको बोला कि आप एक पर अपना vitamin D जो है, उसका test करवाई है, क्यूंकि उनकी जैसी हालत थी, जैसे उनके अंदर जो symptoms मुझे नजर आ रहे थे, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि उनके अंदर vitamin D की शरत कमी हो सकती, तो मैंने उनको प्राइ किया, पांस साल के बाद में उनको naturally conceive हो गया, वो भी एक महिने के अंदर अंदर, तो फ्रेंस, ये वीडियो बनाने का सिर्फ एक ही मकसद है कि आपको मैं इस बारे में भी knowledge जरूर दूँ, कि आप लोग जो अपना infertility treatment करवाते हैं, भले ही आप इतने महेंगे महेंगे टेस्ट करवाते हैं, लेकिन आप vitamin D का test बिल्कुल नहीं करवाते हैं और ये देखते भी नहीं है कि हमारे अंदर vitamin D की कमी है या फिर कभी-कभी doctors ही आपको नहीं बोलते हैं कि इसका test करवा लो, अभी मैं आप लोगों को कुछ ऐसे common symptoms बताऊंगी जिससे आप घर बैटे ही पहचान सकते हैं कि आपको vitamin D की कमी है और अगर आपको ऐसे कोई भी symptoms नजर आते हैं तो तुरन डॉक्टर के पास जाए और इसका test करवा के देखें कि सच में आपको vitamin D की कमी है क्या और अगर है तो इसके आप supplements लेके इसके rich food items खाके भी आप इसकी कमी को दूर करके conceive कने के लिए try कर सकते हैं अभी मैं आपको कुछ common symptoms के बार में बताती हूँ जिसमें आता है बार बार बीमार होना अगर आप बार बीमार होते हैं आपको cold होता है flow हो जाता है तो ये भी एक reason हो सकता है क आपके अंदर vitamin D की कमी है और जो है third है वो है थकान आपको बार बार थकान सा फील होगा कमर में दर्द रहेगा पीट में दर्द रहेगा जहां पे जोड़े होते हैं वहां पे भी दर्द आपको हो सकता है जहां पे joints होते हैं वहां पे extreme pain होता है तो ये भी हो सकता है कि आप को भी डिप्रेशन फील होता है तो विटामिन डी का टेस्ट जरूर करवाए बोन लॉस यानि कि हड़ी जो है बहुत ज़दा कमजोर हो जाती है जिनके भी अंदर विटामिन डी की कमी होती है है लोस एक्स्ट्रीम होता है फ्रेंज जिन भी महिलाओं के अंदर स्ट्रेस है है लोस करने में तो अगर आप लोगों को बहुत ज़दे एकस्ट्रीम हैर लॉस हो रहे हैं अगर थोड़े बहुत हो रहे तो ठीक है लेकिन एक्स्ट्रीम हो रहे हैं तो ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी बॉड़ी में विटामिन D की डिफिशंसी है और जो तो फ्रेंज यह कुछ ऐसे मुख्य लक्षन हैं जिसको आप देखके जिसको पहचान के आप यह पता लगा सकते हैं और अगर आपको ऐसे कोई भी लक्षन नजर आते हैं तो तुरन डॉक्टर के पास जाए और अपना विटामिन डी का टेस्ट जरूर करवाए अब मैं आपक दूट के लिए किर सकते हैं सबसे पहला अता है डेरी प्रोडफ्ट Zhengly प्रोडक्ट से बनीविय जितने भी चीज़ को ती जो दूट से बनीवी चीज़ होती आपको हाइआमाउंट में क्यशियम मिलता है जो आपकी विटामिन डी कामी इसको पूरा करता आ तो अगर आप चाहे तो दिन भर में dairy product ज़ादा से ज़ादा इस्तमाल करें अपनी diet के अंदर orange juice का ज़ादा से ज़ादा इस्तमाल करें soya milk का जो है आप अपनी diet में ज़रूर इस्तमाल करें और जो cheese होती है, cheese भी दूठ से बनी हुई होती है तो इसको भी ज़रूर अपनी डाइट में एड़ करें और एक बाद मैं यहां पर फ्रेंज बता दू अगर आप लोग बटर का इस्तमाल करते हैं तो इसका इस्तमाल ना करें क्यूंकि बटर जो है हमारी फॉर्टिलेडी को डिक्रीज करता है तो बटर को छोड़के आप सारी दूद की बनीवी चीजें खा सकते हैं चाये वह पनीर हो चीज हो और डेरी प्रड़क्स हो तो सारी चीजे आप जो है अपनी डाइट में एड़ कर सकते हैं एग योग जो होता है जो अंडे के अंदर जो पीला पाठ होता है इसके अंदर भी high amount में आपको जो है विटामिन सायलमन लेकिन ये बहुती महंगी होती है लेकिन अगर आप इसका इस्तमाल करना चाते हैं तो कर सकते हैं इसमें भी आपको विटामिन डी बहुत भरपूर मातरा में पाये जाता है जिन भी लोगों को विटामिन डी की डेफिशंसी होती है वो अधिकतर लोग ऐसा करते हैं कि अपनी डेली लाइफ में डेली प्रोड़क्ट का इस्तमाज जादा नहीं करते जादा मचलिया नहीं खा है जिससे आप अपनी विटामिन डी की डेफिशंसी को जो है बहुती जल पूरा कर सकते हैं फ्रेंज यह जो खाने पीने की मैं आपको चीज़े बताई है इस पे आपकी जो कमी है वो पूरी तरीके से तो फुल्फिल नहीं होगी लेकिन आप डॉक्टर से इसके लिए सप् है पहली दूब होती है उसको आप ले लिजे इससे भी आपको जो है विटामिन डी मिलता है बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलता है तो अगर है तो उसकी कमी को पूरा करके कंसीव करने के लिए जरूर ट्राइ करें I hope आज के इस वीडियो में मैं आपको जितनी भी चीज़े बताई है वो आपको अच्छी लगी होगी जितनी भी मैंने information आपको दी है वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आई होगी वीडियो गर आपको दिल से पसंद आये तो उसको like जरूर करिए मुझे comment करके बताई है वीडियो आपको कैसा लगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell notification भी on कर ले जब तक के लिए अल्ला हाफिस